नमस्कार, आपके साथ मैं हूँ दीपशिखा और आप देख रहे हैं Khabrain Abhi Tak. स्वागत करती हूँ आपका हमारे खास कार्यक्रम Kahani Kamyabi Ki में। अक्सर हम लोग ये सोचते हैं कि हमारी जिंदगी जीने का मकसद क्या है। अक्सर हम लोग ये सोचते हैं कि हम जिंदगी जी रहे हैं लेकिन हमें संतुष्टि क्यों नहीं मिल रही है, हमें जिंदगी जीने का मज़ा क्यों नहीं आ रहा है, या फिर हम अपनी जिंदगी से बोर भी हो जाते हैं। और उससे भी बड़ा मोटिव हमारा ये रहता है कि हम पैसा कैसे कमाएं, अपने परिवारजनों को और अपने लिए एक समृद्ध जिंदगी कैसे जिए। लेकिन इन तमाम चीज़ों को किसी एक बिंदु पर रखकर सोचा जाए तो उस बिंदु का मतलब क्या है, आज के इस खास इंटरव्यू में हम यही जानेंगे। जी हाँ, हमारे साथ मौजूद हैं मशहूर बिजनेसमैन जो कि एक बिल्डर भी है, मोटिवेशनल भी है। इसके अलावा जिस तरीके से उन्होंने अपनी जिंदगी में काम किया है, एक समाज सेवी भी है। उनकी जिंदगी की उस कहानी को जानेंगे जो आज उन्हें इस मुकाम तक ले आई और सीखेंगे उनसे जिंदगी जीने की कुछ कर। हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं श्री त्रिलोक चंद शर्मा जी। सर, आपका स्वागत करती हूँ हमारे इस खास कार्यक्रम में। सर, सबसे पहले तो देखिए, इंट्रोडक्शन हम हम दर्शकों को दे ही चुके हैं कि कितना कुछ आपने किया है, लेकिन इन तमाम चीज़ों के साथ एक चीज़ जुड़ जाती है आपके इंट्रोडक्शन में, वो है समाज सेवी। सबसे पहले यही आपसे जानना चाहेंगे कि समाज सेवा की बात करें तो समाज को आपने क्या दिया?
देखिएगा मैम, सबसे मेन चीज़ क्या है कि आ, इंसान जब अपने लिए जीता है तो मैं उसको मानता हूँ कि वो लाइफ उसकी थोड़ी बेटर नहीं है, उसको समाज के लिए जीना ही चाहिए। और मेरे लिए साथ क्या हुआ है कि मुझे समय-समय पर बहुत उच्च कोटि के संत विद्वान उनका सानिध्य मिला। जैसे मैं वर्षों पहले स्वामी रामदेव जी के सानिध्य में आया तो योग से, प्राणायाम से हम लोग इस बात को समझ पाए कि सेवा जो है वो प्रकृति के अंदर, इस सृष्टि के अंदर एक सबसे बड़ा कार्य है, पुण्य कार्य है। और उस सेवा में हमारे पास बहुत से पार्ट थे, एक नहीं था। हम लोगों को योग के बारे में बताते थे, हम लोगों को खेती के बारे में बताते थे, हम लोगों को एक एक्चुअल में ठीक जीवन कैसे जिया जाए इस पे काम करते थे। जो फंड्स का, पैसे का सहयोग है वो एक अलग पार्ट है। अगर आप मेरे से पूछेंगे तो हम लोग दस हज़ार बच्चों तक टच करते थे जर्सी और जूते राजस्थान, दिल्ली और हरियाणा के गांव-गांव तक जाकर। और मैंने ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं कि जो टीचर हैं वो वेल सूटेड बूटेड हैं और जो बच्चा सामने बैठा है उसके जिस्म पे स्वेटर नहीं है। तो हम लोग एक ही गांव तक पहुंचे और इस प्रकार से बहुत से अन्नदान के, सहयोग के, सेवा के तो बहुत कार्य चलते हैं और आज भी चल रहे हैं।
जी, सेवा के काम चलते रहते, लेकिन बहुत मुश्किल नहीं हो जाता है जब आप एक ऐसे मुकाम पर पहुंच जाए? अक्सर कहा जाता है कि जो लालसा है वो बढ़ती जाती है, लेकिन लालसा वो बढ़े या ना बढ़े, लेकिन समाज के प्रति जो आपका एक नरम रुख रहा है, इसके पीछे की वजह जानना चाहेंगे।
देखिएगा, सबसे मेन चीज़ तो क्या है कि कोई भी इंसान, आप कहीं से भी कोई बात उठाइएगा तो जो प्रोग्रेस है उसकी लाइफ की, वो कहीं ना कहीं बेस है।
जी।
आप ये नहीं कह सकते, बहुत कम लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो टाटा बिरला अंबानी के घर में पैदा हुए होंगे, और वो गिनती है, परसेंटेज नहीं है। तो मेरी भी जो एक लाइफ है, मैं एक पुलिस के रेलवे के अंदर जो इंस्पेक्टर थे, मैं उनका बेटा हूँ। मेरे फादर पिछले बारह साल पहले नहीं रहे। तो सबसे अच्छी बात क्या रही कि आ, मेरे फादर की जब जॉब थी तो वो एक पैसा भी रिश्वत का अपने घर में नहीं आने देते थे और पूरी लाइफ हम लोग किराए के घर में रहे। फर्स्ट टाइम हमने घर जब लिया जब मैं बिजनेस में आया, और मेरे फादर इस बात को बार बार कहते थे कि अगर मैंने एक रुपया भी रिश्वत का अपने घर में लिया तो जो मेरे बच्चे हैं वो कोई शराब पिएगा, कोई क्राइम करेगा, कोई लंगड़ा होगा, कोई अपाहिज होगा। तो सबसे जो मेन पार्ट था वो पार्ट फादर ने जो हमें अन्न दिया, जो उनके यहाँ से अर्थ आया, जिससे हमारा पालन पोषण हुआ। और एक जो सबसे बड़ी बात थी, हमारी मदर, मैं माँ के साथ ही रहता हूँ आज भी आपके गुड़गांव में ही, तो हमारी मदर हमेशा एक ही बात कहती है कि अरे त्रिलोक, अच्छा सोचो, राम अच्छा करेगा।
जी।
तो ये बहुत बड़ी बात है।
किसी भी काम में साफ नीयत होना कितना जरूरी होता है और क्या आप इसे एक सफलता की कुंजी मानते हैं?
आप इसको ये मत कहिएगा कि कितना जरूरी होता है।
जी।
अगर आपकी नीयत साफ नहीं है, अगर आपके अंदर इंसानियत नहीं है, अगर आपके अंदर काम के प्रति निष्ठा नहीं है, समर्पण नहीं है और उस कार्य से समाज का भला नहीं है, तो आप प्रोग्रेस नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते।
जी। जी।
आप किसी को ये तो देख सकते हैं कि उसने पैसा ज्यादा कमा लिया, लेकिन पैसा ज्यादा होना सफलता बिल्कुल नहीं है। ये थोड़ा ध्यान रखने की बात है। आपके पास सब चीजें कैसे आए, पैसा भी आए, सम्मान भी आए, खुशी भी आए, और फिर इन्हीं के साथ जो आपकी नेक्स्ट पीढ़ी है, बच्चे, वो भी कमाल कर जाएं और आप देखते रहें उनकी तरफ कि ये बच्चा बाहर फौरन से पढ़ के आया है, और आज ये वैसे ही जी रहा है जैसे मैं चाहता हूं और बिना बताए जी रहा है। इसका मतलब क्या है मैम, वो प्रकृति सहयोग कर रही है, क्योंकि आपने अपनी लाइफ को प्रकृति के अनुसार जिया है।
जी।
ये है सबसे मुख्य बात। तो जो एक आप ईमानदारी की जो बात कह रहे थे वो केवल जरूरी नहीं है, आप ये मत सोचिएगा, सब कुछ ही वो है।
जी, मुझे लगता है आपसे यहाँ पर ये भी जान लेना चाहिए कि प्रकृति हमें कैसे जीना सिखाती है।
देखो मैम, मैंने वेद नहीं पढ़े हैं, लेकिन बहुत से संतों ने मुझे प्यार किया जिसमें स्वामी रामदेव जी मुख्य हैं।
जी। जी।
और एक शायद हो सकता है आप उस नाम से वाकिफ़ ना हो, और मैं क्षमा चाहूँगा कि अगर सर ये सोचेंगे त्रिलोक तुमने मेरा नाम नहीं लेना चाहिए था। एस के सरीन साहब हैं दिल्ली में और बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, और उनको कहीं एक आत्मबोध हो गया है, मुझे ऐसा लगता है।
जी।
तो सबसे मेन चीज़ तो क्या है कि वहाँ से जो हमें चीज़ें मिली कि इंसान को जीना कैसे है, जो जीने की ठीक बात है वो प्रकृति के अनुसार ही है। जैसे ही आप योग करेंगे, जैसे ही आप प्राणायाम करेंगे, जैसे ही आप अपने आहार को शुद्ध रखेंगे, जैसे ही आप स्वाध्याय करेंगे, जैसे ही आप सेवा में जुड़ेंगे, जैसे ही आप किसी और का भला चाहेंगे, जैसे ही आप व्यापार के अंदर अपना भला बाद में और अपने कस्टमर का भला पहले चाहेंगे, तो आपको 100% स्वयं पता लग जाएगा कि प्रति, प्रकृति के अनुसार कैसे जीना है, स्वयं बिना बुक्स पढ़े।
जी। तो मैं चाहती हूँ कि हमारे दर्शक इस बात का उदाहरण अपनी जिंदगी में जरूर आजमाएं। लेकिन ये जो आत्मबोध की बात आपने कही, ये आत्मबोध आपको क्या लगता है कि इससे दुनिया कितनी दूर है?
बहुत दूर है, बहुत दूर है।
जी।
मैं अभी नहीं कहूँगा कि इस टीवी प्रोग्राम को देख के आपके चैनल के माध्यम से कोई आत्मबोध की बात करें हम लोग। ये तो बहुत कम, कोई परमात्मा का बहुत आशीष होता है जब किसी को आत्मबोध होता है। लेकिन ठीक लाइफ को, अच्छी लाइफ को बहुत आसानी से जिया जा सकता है। मैं आपके टीवी के माध्यम से एक बात जरूर कहना चाहूँगा, हर यूथ, हर बहन, हर बेटी बहुत अच्छी लाइफ जी सकती है, चाहे उसके पास पैसा कम है या ज़्यादा है, चाहे उसके पास एजुकेशन कम है या ज़्यादा है। बस उसको एक बात समझना होगा कि मैं अपने अंदर पात्रता कैसे बनाऊं, मैं अपने आप को प्रकृति से कैसे जोड़ूं, मैं उस परमात्मा से अपने आप को कैसे जोड़ूं। मुझे जिसने जन्म दिया वो मेरे माता-पिता हैं, मैं उनके अपनी मां के गर्भ से पैदा हुआ हूं, ऐसे ही आप पैदा हुई हैं, लेकिन वो हमारे को इस सृष्टि में लाने के माध्यम हैं, लेकिन हम सबका पिता कहीं और है।
हम जब तक उससे नहीं जुड़ेंगे, और उससे जुड़ने के लिए कोई तप और यज करने की जरूरत नहीं है। मैम आपको बड़ी बात बता रहा हूं, बस आपको सोचना है।
जी। जी। और मेरा सवाल यहाँ पर ये है कि अपनी जिंदगी में हम सक्सेस हो, इसके पीछे का मंत्र क्या है?
देखो मैम, सबसे जो मुख्य बात है वो तो ये है कि एक संकल्प लेना।
जी।
अगर आपने स्वामी विवेकानंद जी की जो सबसे मुख्य स्लोगन है, बात है, अगर उस पर ध्यान दिया हो कि उठ जाग और अपने संकल्प को पूरा कर। जो उठ जाग का मतलब है वो अंदर से जागृति से है। तो एक आपको संकल्प लेना है और एक आपको अंदर से जागृति लानी है। और जो अंदर से जागृति लानी है उसके लिए सबसे पहले आपको परमात्मा से बात करनी पड़ेगी। कोई कहते हैं तप करो, जप करो और हिमालय में जाओ, और मैं आपको कहता हूं कि वो जरूर करना चाहिए, बड़े अगर आपको आत्मबोध के लिए तरफ जाना है। लेकिन अगर आप आज के समाज में एक बहुत अच्छी लाइफ जी सक जीना चाहते हैं और खुशी से जीना चाहते हैं और लाइफ के साथ साथ पैसा और सम्मान दोनों चाहते हैं, तो सबसे मेन चीज़ क्या है? परमात्मा से बात करनी। और मैं आपके टीवी के माध्यम से एक बहुत बड़ी बात बताने जा रहा हूं कि कंट्री का कोई भी युवा, कोई बहन, कोई बेटी, कोई भी परिवार, एक बार ये जो आ, मैं वेरी लक्की इंसान कि टीवी पे ऊपर आज मैं पहली बार इस बात को बता रहा हूं, लेकिन मैं अपने दोस्तों को, अपने सर्कल में जहां जहां मैं जाता हूं वहां इस बात को बताता हूं, लेकिन टीवी के माध्यम से आज मुझे लग रहा है कि लाखों लोगों तक ये बात पहुंचने वाली है। सबसे मेन चीज़ क्या है मैम, कि आपको एक बेटर सोचना है। आपने सोचा कि मुझे वहां तक जाना है। पहले तो मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि आप कहीं तक भी जाने की सोच सकती हैं, कोई सीमा नहीं है। ऐसा मत सोचिएगा कि मैं यहां बस इतना ही जा सकती हूं, नहीं इससे बड़ा तो मैं नहीं कर सकती, या मैं ये नहीं सोच सकता कि मैं इससे बड़ा नहीं कर सकता। अगर मैं आपको मेरी बात, इससे पहले मुझे एक बात ध्यान आ गई है, मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि मैं भिवानी से दिल्ली बस में आता था और मैं ऐसे देखता था कि उस समय स्टोन लगता था, बुच बोलते थे उसको कोठियों पे, और हम लोग किराए के घर में रहते थे। <clears throat> तो मैं सोचता था कि यार ऐसी कोठी बनाएंगे, और कोई आदमी साढ़े तीन रुपए में भिवानी से दिल्ली आ रहा है बस में बैठ के, वहां से सामान लेके भिवानी बेच रहा है। जो संकल्प था वो बड़ा था और वो संकल्प बार बार दोहराया जा रहा था। हमें बाद में पता लगा, पहले हम उसको दोहरा रहे थे, बाद में हमें पता लगा कि अगर किसी भी संकल्प को बार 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 दोहराया जाता है तो वह मंत्र बन जाता है और मंत्र सिद्ध हो जाता है, और जो आप सोचते हैं वो सौ प्रतिशत होता है।
उसके बाद में बहुत से संतों से, आचार्यों से हमें जो मिला वो मैं आपको बता रहा हूं, आपके लिए भी और सभी देशवासियों के लिए भी, कि एक बहुत अद्भुत समय है, बहुत अल्टीमेट समय है, तीन बज के बीस मिनट से लेके तीन बज के चालीस मिनट तक। मैं उस क्रिया को स्वयं करता हूं और मेरे बहुत से दोस्त और मेरे बहुत से मित्र करते हैं और बहुत सी बहनें, मतलब आपके टीवी के ऊपर कितना टाइम आप मुझे दे पाएंगी कि मैं आपको ऐसे सैकड़ों एग्जाम्पल दे सकता हूं कि जो बहन कहती है अरे भैया बस पूछो मत कि दस दिन में क्या बदल गया है, और जो एक प्रॉब्लम में थी, एक डॉक्टर जो कहता है बस पूछो मत भाई साहब क्या हो गया है। तो मैं उसी बात को आप सबके सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहले आप अपने आप को एक ब्रेन को मैसेज दीजिएगा ताकि आपके दिमाग से वो बात हट जाए कि सुबह कौन इतनी जल्दी कौन उठेगा। अपने ब्रेन को मैसेज दीजिएगा कि मुझे तीन बजे उठना है, तो आप देखेंगे कि जैसे ही आपकी जाग खुलेगी तो सामने घड़ी में तीन बज रहे होंगे। आप उठिएगा, फ्रेश होइएगा, स्नान करिएगा। स्नान करने के बाद अपने घर से बाहर जो ओपन एरिया है मैम, वहां पे आप कहीं भी आ जाइएगा, चाहे बालकोनी में आ जाइएगा, चाहे गार्डन में आ जाइएगा या टेरेस पे चले जाइएगा। और आप वहां जाके अपने आंखों को बंद करिएगा और आंखों को बंद करके थोड़ा सा गर्दन को ऊपर उठाइएगा और दोनों हाथों को आशीष की मुद्रा में लाइएगा। ये आपके एंटीना है जो आपकी बॉडी के अंदर आशीष देंगे। और भगवान शिव से बात करिएगा। क्या बात करनी है आपको कि हे परमपिता परमात्मा, हे सृष्टि के रचयिता, हे शिव, हे महाकाल, मैं इस भोर में, इस अद्भुत समय में आपके चरणों में प्रणाम करने आया हूं। आप बात कर रहे हैं तीन बीस से तीन चालीस के बीच, जिसको बहुत अद्भुत समय बताया गया है और मैंने उसको आजमा के देखा है। ने-, नेक्स्ट बात, हे परमपिता परमात्मा, हे सृष्टि के रचयिता, हे शिव, हे महाकाल, मैं आपका पुत्र हूं, मैं दिव्य पुत्र हूं, मैं दिव्य पुत्री हूं। आप ऐसे बात करिएगा और मुझ पर, मेरे परिवार पर आपका बहुत आशीष है। मैं बार बार आपको प्रणाम करती हूं, आपको प्रणाम करता हूं। ये आपने दूसरी बात की है। फिर आप तीसरी बात करते हैं कि हे परमपिता परमात्मा, हे सृष्टि के रचयिता, हे शिव, हे महाकाल, मेरा जीवन में बड़ा संकल्प है, मैं अपने लिए नहीं, मैं समाज के लिए, राष्ट्र के लिए जीऊंगा। और मैं जानता हूं मेरे बच्चे भी समाज में बड़ा करेंगे और वो सब आपके आशीष से होगा। मैं इसको सौ प्रतिशत जानता हूं। आपने उसको श्योर कर देना है कि मैं इस बात को जानता हूं। ये आपने जब बात की वहां पर तो मैक्सिमम तीन से चार मिनट के अंदर आप बात कर लेते हैं। इसके बाद में आप अगर मौसम ठीक है तो बाहर ही चटाई बिछा के बैठ जाइएगा। अगर मौसम ठीक नहीं है तो अपने घर के अंदर सोफे पे बैठो या जमीन पे बैठो, जिस बेड पे आप सोते हैं उस पे आपको नहीं बैठना है।
और उस परमपिता परमात्मा का शिव का एक मंत्र है जिसको मैं स्वयं जपता हूं, ओम ह्रीम शिवाय नमः, H R double E M, ओम ह्रीम शिवाय नमः। इस मंत्र का जप करिएगा। और इसके बाद में एक माला गायत्री की, उस माँ गायत्री, गायत्री हमें सिखाती है कि मैं कौन हूँ, गायत्री हमें सत्य के नज़दीक ले जाती है। सिर्फ एक माला। ये टोटल सिस्टम जो है आपका करीब करीब 30 मिनट का रहेगा। इस 30 मिनट में आप ये समझ लीजिए कि आपके अंदर एक एनर्जी आ गई है, आपके अंदर एक ऊर्जा आ गई है, आप एक, एक चार्जर बैंक बन गए हैं। अब आप किसी को चार्ज कर सकते हैं, स्वयं को भी चार्ज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप बात कर रही हैं कि अपनी, अपनी बात कर रही हैं कि मैं एक मास्टर सोल हूं और सफलता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है। मैं पहले आप अपने आप को कहिएगा, मैं अपने आप को कह रहा हूं कि सफलता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं जानता हूं कि मैं जीवन में बड़ा करूंगा, ऐसा 100% होगा। आपने 10 से 12 बार ऐसा कहा। फिर आप देखती हैं कि ये मेरा बेटा है, ये वैसा नहीं कर रहा है जैसा मुझे करना चाहिए। आप देखती हैं कि ये मेरी बहन है, ये जैसा है वैसा नहीं कर रही है। आप देखती हैं कि ये मेरे पति हैं, ये मेरे साथ जैसा व्यवहार होना चाहिए वैसे नहीं कर रहे हैं। वो अपना सो रहे हैं, वो बेंगलोर में हैं, आप बम्बे में हैं, आप दिल्ली में हैं, वो अमेरिका में हैं। अब वहां से बात करिएगा कि हे परमपिता परमात्मा, हे सृष्टि के रचयिता, मैं जानती हूँ मेरे पति मुझसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत विवेकी हैं, वो बहुत सहनशील हैं। उनका नाम लीजिएगा। अगर मान लीजिए उस, उनका नाम संजीव है तो बात करिएगा, संजीव मैं तुम्हें जानती हूँ, तुम दिल से मुझे प्यार करते हो, आप बहुत अच्छे इंसान हो, आप इस परमपिता परमात्मा की बनाई सृष्टि में बड़ा करेंगे, मैं जानती हूँ। आपको अपने बच्चों को करेक्ट करना है। आप सोचेंगे आपका बच्चा बड़ा करेंगे तो वहीं बैठे बैठे, क्योंकि आप एक चार्जिंग बैंक बन चुकी हैं। जब आप चार्जिंग बैंक बन चुकी हैं तो अपने बच्चे के लिए बात करिएगा। जैसे मान लीजिए कि आपके बेटे का नाम रोहित है, तो आप बात करिएगा, रोहित मैं जानती हूं तुम मेरे घर में जब आए हो तो इस सृष्टि में बड़ा करने के लिए आए हो, आप एक पुण्य आत्मा हैं, आप एक पवित्र आत्मा हैं और 100% आप बड़ा करेंगे। आप बहुत विवेकी हैं, एक एक चीज को आप बहुत गहन अध्ययन कर रहे हैं।
ये जो फॉर्मूला आपने बताया है मैं इसे ज़रूर ट्राई करूंगी और अगर जो दर्शक हमारे साथ इस समय जुड़ पा रहे हैं, मैं उम्मीद करती हूँ कि वो भी इसे ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि मुझे लगता है कि इस समय दुनिया को इसकी ज़रूरत भी है। हम बहुत मेहनत करते हैं लेकिन बावजूद उसके हम सक्सेस नहीं हो पाते, सक्सेसफुल हो भी जाते हैं लेकिन खुश नहीं रह पाते। लेकिन इसी बीच आपसे एक सवाल मैं करना चाहूँगी और आपके बचपन में जाना चाहूँगी, आपका बचपन कैसा था?
देखो मैम, बचपन जो था मैंने आपको बताया कि हम लोग तो सारी उम्र जो है, जब तक फादर जॉब में थे, जब तक मैं बिजनेस में नहीं आया था, तो ये सब उसकी कृपा से ही है। 325 रुपये महीने का आदमी काम करने वाला यहाँ तक कैसे पहुँचेगा?
जब तक उसके पास करेक्ट थॉट नहीं होंगे। और फिर यहां तक पहुंचना पैसे से नहीं, आपको खुशी होनी चाहिए, आपको रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए, लोग आपसे कुछ पा रहे हों और आप खुश हो रहे हो कि हाँ मैं किसी को कुछ दे पा रहा हूं। आज की डेट के अंदर भी मैं अपने व्यापार को छोड़ के मुझे कहीं कोई बुलाता है तो मैं पहुंचता हूं। अभी मैं कुछ दिन पहले की बात बताऊं आपको कि हमारे रिवाड़ी के अंदर एक टीचर के लिए, एक अध्यापकों के लिए प्रोग्राम हुआ। तो मैंने उनको कहा कि मैंने कहा देखो मैं आपके बीच सिर्फ इसलिए आया हूं कि आपको बताना चाहता हूं कि मेरे समाज में, मेरे राष्ट्र में जो घट रहा है उसके लिए 100% जिम्मेवार आप है। अगर इस टीवी के माध्यम से कोई भी टीचर सुनेगा तो कहेगा त्रिलोक तुम बहुत गलत आदमी हो, तुम्हें ऐसा नहीं बोलना चाहिए। और यही सेम बात उन अध्यापकों ने मेरे से कही कि नो मिस्टर शर्मा, हम नहीं, पेरेंट्स या सरकार। और आप विश्वास करना, उन टीचरों से मैं आपको मिलवा सकता हूं। साढ़े चार सौ टीचर थे, गवर्नमेंट का प्रोग्राम था। अशोक शर्मा जी उस समय डीसी होते थे, जो आजकल पंचकुला है, उन्होंने वो व्यवस्था की थी। एक घंटा बीस मिनट के लेक्चर के बाद सौ प्रतिशत टीचर और प्रिंसिपल ने इस बात को माना कि हम कसूरवार हैं। सबसे मेन चीज क्या है, एक आदमी काम कर रहा है, वो बेचारा जानता नहीं है कि मैं ये ठीक कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं, तो उसको मैं उसको गलत नहीं कहता हूं। आज अगर मीडिया ठीक नहीं कर रहा है तो मैं मीडिया को गलत नहीं कह रहा हूं। सबसे मेन चीज क्या है कि क्या मीडिया के पास वो मेडिसिन है जानने की कि मुझे करना क्या चाहिए। कहीं ऐसा तो नहीं कि हम सिर्फ अर्थ को फोकस करते हुए और बहुत दूर निकल जाएं और एक दिन पता लगे कि जीवन ही खत्म हो गया। आपको कहना चाहता हूं, मेरी बात को अन्यथा मत लेना, अगर मीडिया भी अपनी जिम्मेवारी को निभाए तो समाज इस दौर में नहीं हो सकता।
हम उम्मीद करते हैं कि काश हम अपनी जिम्मेदारी को पूरे तरीके से निभाएं। फिलहाल हमारी जिम्मेदारी ये है कि जो तमाम बातें आपने कही है उसके ज़रिए कुछ लोग जो, कुछ दर्शक जो इस समय हमें देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, वो अपनी ज़िंदगी में इन तमाम बातों को अमल में लाएं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी होता है। अगर मैं आपको अपने आप से कनेक्ट कर पा रही हूँ, आप मुझे कर पा रहे हैं, तो मैं समझ सकती हूँ कि हमारी ज़िंदगी में इसके क्या मायने हैं। आप पर्यावरण प्रेमी भी हैं, ये कहना गलत नहीं होगा। आपको लगता है कि इस समय हम इंसान अपने पर्यावरण मूल्यों को समझ पा रहे हैं, उन्हें अपना पा रहे हैं, पर्यावरण के प्रति जो हमारा कर्तव्य है उसे निभा पा रहे हैं? अगर नहीं तो एक आखिरी संदेश आप क्या देना चाहेंगे?
मैम, सबसे पहले तो मैं आ, कोई भी नेगेटिव बात नहीं करना चाहता कि मैं कहूं कि लोग नहीं निभा पा रहे हैं, क्योंकि मैं मैं जानता हूं, मैं जानता हूं कि उनको पता नहीं है। ये जिम्मेवारी है आपकी, मीडिया की, ये जिम्मेवारी है गुरु की, आचार्य की, ये जिम्मेवारी है वो लोग जो थोड़े से जागृत हो गए हैं कि उनको बताएं कि आपको करना क्या है। ये जिम्मेवारी है मेरे जैसे लोगों की जो कहीं समाज के अंदर सोशल सिस्टम के लिए जाते हैं कि वो लोगों को बताएं कि आपके लिए अति अनिवार्य है। जब तक हम नहीं बताएंगे तो वो उसके लिए कार्य नहीं करेंगे। जैसे आपके टीवी के माध्यम से मैं एक बात कहना चाहता हूं कि पिछले सालों से, एक दो साल नहीं, सात से आठ साल से आपके गुड़गांव के अंदर, दिल्ली के अंदर पॉल्यूशन का इतना बुरा हाल है जिसका कोई हिसाब नहीं। लेकिन बच्चे बीमार हो रहे हैं, लोग कैंसर की तरफ जा रहे हैं, लोग दमे के पेशेंट हो रहे हैं, लेकिन क्या इतना ब्रेन हमारे हिंदुस्तान में है, इतनी मशीनरी है, इतने हाईली क्वालिफाइड ऑफिसर हैं, तो फिर भी ये कंट्रोल नहीं हो रहा है। इसके पीछे सिर्फ एक ही बात है, चेतना जब तक जागृत नहीं होगी।
तो कुल मिलाकर चेतना की जो ये बात है, मुझे लगता है कि ये एक ऐसा बिंदु है हमारे मानसिक विचारों का, हमारे बौद्धिक विचारों का, जो काफ़ी कुछ हद तक सही भी कर सकता है और आपको क्या सही है क्या गलत है इसका बोध करा सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Yes, yes, thanks, thanks.
जी, Khabrain Abhi Tak देख रहे थे आप और ये था हमारा खास कार्यक्रम कहानी कामयाबी का। अब फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दे इजाजत और आप बने रहे Khabrain Abhi Tak के साथ। जय हिंद।